कि मैं आपको बयान नहीं कर सकता कि एक पल में पिच ऐसे बिहेव करती है कि फुल बैटिंग फ्रेंडली विकेट है, दूसरी पल के अंदर ऐसी खतरनाक पिच हो जाती है कि टीमें कोलैप्स हो जाती हैं। हमने देखा सैटरडे को जो पाकिस्तान के साथ हुआ 155 के ऊपर दो आउट थे और 191 के ऊपर हम ऑल आउट हो गए। श्रीलंका आज 157 के ऊपर सिर्फ और सिर्फ एक आउट था और तकरीबन 26वां ओवर था, और उसके बाद क्या हुआ आप सबके सामने के 209 के ऊपर ऑल आउट हो गए। इतने बड़े बड़े कोलैप्स, इतने बड़े बड़े कोलैप्स ये आपको बयान नहीं कर सकते कि यकीन करें कि इतनी दिल को खुशी हो रही थी जब श्रीलंका इतने रन कर रहा था, ऐसा लग रहा था कि श्रीलंका आज का मैच जीत सकता है, क्योंकि मुझे इतना यकीन था कि इस लखनऊ की पिच के ऊपर अगर श्रीलंका ने 280 बना लिया, जो कि बड़े आराम से नजर आ रहा था, जब कुसल परेरा खेल रहा था, मेंडिस भी खेल रहा था, उस टाइम पे तो ऐसा लग रहा था कि 280 तो बहुत आराम से हो जाएगा, ये तो 320-30 भी कर लेंगे। लेकिन जैसे ही पैट कमिंस कुसल मेंडिस को, कुसल परेरा को आउट करते हैं, उसके बाद फौरन से एडम ज़ैम्पा कुसल मेंडिस को आउट करते हैं, तो एकदम से मैच में थोड़े चेंज आता है, ऑस्ट्रेलिया का कमबैक होता है। लेकिन तब भी श्रीलंका की गिरफ्त मजबूत थी। उसके बाद बैक टू बैक विकेट गिराए जाना, एडम ज़ैम्पा, पैट कमिंस, फिर मिचेल स्टार्क आते हैं, अखीर किस्म की बॉलिंग की है ऑस्ट्रेलिया ने, बताया कि भाई ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया है। आज ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग ने साबित किया, हालांकि पहले 25 ओवर ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग को ऐसा लग रहा लगा ऐसा लग रहा था कि वर्ल्ड कप ऑस्ट्रेलिया के लिए खत्म है, इनकी बॉलिंग कुछ नहीं कर सकती इस वर्ल्ड कप के अंदर, ये फिनिश ऑस्ट्रेलिया के लिए वर्ल्ड कप पहले 25 ओवर। लेकिन उसके बाद 25 ओवर के बाद जिस तरह से ऑस्ट्रेलिया ने बॉलिंग की है, यार आप सबको छोड़े 157 भी छोड़े, इनकी ओपनिंग पार्टनरशिप भी 140 की थी। उसके बाद से आप देखिए कि 209 के ऊपर ऑल आउट हो गए। कितना बड़ा कोलैप्स हुआ है, कितना ही बड़ा कोलैप्स हुआ है कि ये अनबिलीवेबल था श्रीलंका के लिए। श्रीलंका की टीम क्या गलती कर रही है, आज न्यू कैप्टन के साथ उतरे कुसल मेंडिस के साथ, दासुन शनाका जिसको कहते हैं टीम का हिस्सा थे, अब वो टीम का हिस्सा नहीं रहे, कैप्टनसी चेंज हो गई है, तो बड़े बड़े अजीबोगरीब सी चीजें हो रही हैं। मैं तो पर्सनली चाह रहा था कि ऑस्ट्रेलिया ये वाला मैच आज का हारे, क्योंकि पाकिस्तान का चांस आगे जाके स्ट्रॉन्ग हो, लेकिन ऑस्ट्रेलिया की जिस तरह की फॉर्म नजर आई है बॉलिंग के अंदर, एडम ज़ैम्पा उनका जो स्पिनर था जिसकी बेस के ऊपर ये लोग पूरा टूर्नामेंट खेल रहे हैं, एक ही स्पिनर के प्रॉपर है लेग स्पिनर, आज वो भी विकेट्स लेके चला गया, उनके बॉलर्स को भी विकेट मिल गया। तो मतलब कि हर चीज पाकिस्तान से उल्टी हो रही है, जो पाकिस्तान के हक में चीजें होनी चाहिए वो नहीं हो रही। पहले अफगानिस्तान ने इंग्लैंड को हरा दिया, पाकिस्तान ने अब अफगानिस्तान के साथ चेन्नई में खेलना है तो अफगानिस्तान खतरनाक हो गई है। अब यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया ने श्रीलंका का ये हाल कर दिया है, अब पाकिस्तान ने अगला मैच ऑस्ट्रेलिया के साथ खेलना है तो ऑस्ट्रेलिया भी खतरनाक हो गया। मतलब कि हमारे लिए तो हर उल्टी से उल्टी चीजें हो जा रही है ना कि आपको बयान ही नहीं कर सकते कि जो हम चाह रहे हैं कि हम लोग जिसके ऊपर एडवांटेज रहे, हमें अपर एज रहे उस टीम के ऊपर, वही टीम अपना पिछला मैच इतना अच्छा खेल रही है कि हमारे लिए बुरा होता जा रहा है। तो आपके सामने परफॉर्मेंस है जिस तरह की ऑस्ट्रेलिया ने परफॉर्मेंस दिखाई है, ऑस्ट्रेलिया तो एकदम से नजर आई कि वर्ल्ड चैंपियन टीम है, चैंपियन टीम है जिस तरह से उन्होंने बॉलिंग की है। देखिए सबसे बड़ी जो मैं बात करने जा रहा हूँ बड़ा गौर गौर करना पड़ना है, शाहीन शाह अफरीदी नए बॉल का बॉलर है। शाहीन शाह अफरीदी को पहले दो ओवर विकेट ले गया तो ले गया, अदरवाइज फिर उसको विकेट नहीं मिलती, और जब उसको विकेट नहीं मिलती उसे बॉलिंग भी नहीं सही होती।
बुमराह आपके सामने है, बुमराह अपने सेकंड स्पेल के अंदर आया है, पुराने बॉल से उसने विकेट ली। मिचेल स्टार्क पुराने बॉल से भी विकेट लेता है, ट्रेंट बोल्ट पुराने बॉल से भी विकेट लेता होता है। हर जो भी बड़े बॉलर है वो पुराने बॉल से विकेट लेते होते हैं, लेकिन शाहीन शाह अफरीदी सिर्फ नए बॉल का बॉलर है, उसे एंड के ऊपर बॉलिंग ही नहीं होती ना, बीच में से बॉलिंग होती है। शाहीन शाह अफरीदी टी ट्वेंटी के अंदर तो काबिल मंजूर होता है, लेकिन ओडीआई के अंदर आपको हर फेस की बॉलिंग सीखनी पड़नी है। नए बॉल से अगर स्विंग मिल रहा है तब, अगर पुराने बॉल से आप बॉलिंग करो तो आपको विकेट लेनी पड़नी है। आज पैट कमिंग्स ने जो स्पेल किया है, पैट कमिंग्स ने ही इनको विकेट निकलवा के दी है, फिर एडम जैम्पा पड़ गए। तो ये वाली बॉलिंग पाकिस्तान के लिए जरूरी है। पाकिस्तान को ये वाली बॉलिंग फिलहाल मिलती नजर नहीं आ रही जिस तरह की बॉलिंग पाकिस्तान को चाहिए। अब देखा जाए तो ऑस्ट्रेलिया के जो बॉलर्स हैं, जिस तरह से इनको पहले 25 ओवर मार पड़ी है, इनका पूरा पाकिस्तानी वाली बॉलिंग वाला हाल था, लेकिन उसके बाद इन्होंने कम किया ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग ने। देखा जाए तो ऑस्ट्रेलिया के पास भी स्पिनर नहीं है, पाकिस्तान के पास भी स्पिनर नहीं है, जो है वो भी फारिग है। और फास्ट बॉलिंग देखा जाए तो ऑस्ट्रेलिया की अच्छी फास्ट बॉलिंग है पाकिस्तान की निस्बत, लेकिन उनको भी मार पड़ रही थी, पाकिस्तानी बॉलिंग को भी मार पड़ रही थी। लेकिन जो एडवांटेज ऑस्ट्रेलिया के पास है वो ये है कि ऑस्ट्रेलिया की बॉलिंग ने कम बैक किया। मिचेल स्टार्क को पता है कि कैसे पुराने बॉल से मैंने टेल को आउट करना है, कैसे विकेट्स निकालनी है। पैट कमिंस को पता है कि मैंने कैसे पुराने बॉल से बॉलिंग करनी है। शाहीन शाह अफरीदी को नहीं पता कि मैंने पुराने बॉल से बॉलिंग कैसे करनी है। इवन हसन अली को भी पता है, हसन अली भी अच्छी बॉलिंग कर देगा पुराने बॉल से। शाहीन शाह अफरीदी कहता है मुझे बस नए बॉल से बॉलिंग करनी है, तो ऐसे थोड़ी ना चलता है। एक अच्छा बॉलर तभी बनोगे जब आप विकेट लोगे पुराने बॉल से। यकीन करें अगर इस पिच के ऊपर श्रीलंका ढाई सौ भी कर लेता ना, श्रीलंका ने वाला मैच निकाल लेना था। श्रीलंका के पास स्पिनर थे, श्रीलंका ने मैदान मार लेना था, लेकिन श्रीलंका रन नहीं बोर्ड पे कर पाया। श्रीलंका ने फजूल में विकेट दिए, विकेट संभाल लेते, रोक लेते। अभी इतने ओवर पड़े हुए थे, तीस ओवर उनके एक सौ बीस गेंदें इनका पड़ी थी, बारिश की ब्रेक आई है उस पर वन सेवेंटी एट के ऊपर चार आउट से सत्रह ओवर का खेल पड़ा हुआ था। सत्रह ओवर ये चार चार रन हर ओवर में करते तभी इनका ढाई सौ दो सौ साठ हो जाना था, लेकिन नहीं, कोलैप्स कर गया ना, समझ ही नहीं पाए, पिच को रीड नहीं सही कर पाते, जज्बाती हो जाते हैं, और वही गलती इन्होंने की है। पाकिस्तान ने जो कोलैप्स किया था, खैर वो तो छत्तीस के ऊपर इन्होंने आठ आउट अपने करवा लिए थे, हालांकि इनका भी कोलैप्स बड़ा बड़ा है, लेकिन हमारा तो इंडिया के अगेंस्ट था, इसलिए मैं ज्यादा फील हुआ। लेकिन फिर भी अगर इस पिच के ऊपर ढाई सौ भी कर जाते ना, लंका के जब स्पिनर्स ने आना था तब लंका के स्पिनर्स ने माहौल गर्म करना था, उन्होंने दम दिखाना था जिस तरह से अफगानिस्तान के स्पिनर्स ने किया था। लेकिन अभी भी कुछ भी हो सकता है, ऑस्ट्रेलिया अंडर प्रेशर है, लेकिन फिर भी मैं समझता हूँ कि ऑस्ट्रेलिया दो सौ नौ को दो सौ नौ के लिहाज से खेलेगा, बड़े तरीके से वो बल्लेबाजी करेंगे। ऑस्ट्रेलिया पहले तो अपनी विकेट संभालेगा, उसके बाद फिर तेज क्रिकेट शुरू करेगा, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया को अपना रन रेट को भी अच्छा करना है और आज ऑस्ट्रेलिया के पास मौका है कि वो अपने रन रेट को भी अच्छा करें। यही मैच है वो जो रन रेट अच्छा करवा के दे सकता है इनको। तो इनकी पूरी कोशिश होगी कि आज के मैच के अंदर किसी भी तरीके से अपने रन रेट को अच्छा किया जाए, क्योंकि सबसे पहले उन्होंने मैच जीतना है और जीत ये सकते हैं। जहां ढाई सौ होता वहां पे मुकाबला थोड़ा चेंज होता, लेकिन ढाई सौ नहीं है, दो सौ नौ है, इस पे ऊपर फाइट हो सकती है, लेकिन विन नहीं कर सकता श्रीलंका। श्रीलंका को यहां से अगर विन करना है तो आउटस्टैंडिंग बॉलिंग करनी पड़नी है कि ऑस्ट्रेलिया को चारों खाने चित कर दो।